Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने certificate physical and human geography GC Leong geography के कोर्स को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। चैप्टर 4 में हम लोग हैं, पार्ट थर्ड की आज हमें बात करनी है। कल के लेक्चर तक हम लोग पार्ट सेकंड में जो है इस चैप्टर के दो टॉपिक यानी कि विदरिंग को हम देख चुके हैं, फिजिकल विदरिंग क्या होती है, केमिकल विदरिंग क्या होती है, ये हम समझ चुके हैं, और मास मूवमेंट को भी हम समझ चुके हैं। ठीक है, तो आज के पार्ट में हम लोग जो है इस चैप्टर का जो थर्ड पार्ट हम कह सकते हैं that is groundwater, इसके बारे में बात करेंगे। थोड़ा सा Springs and Wells है उसके बारे में बात करेंगे, और मोस्ट प्रोबेबली ये चैप्टर जो है आज कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो अभी तक जो लोग इस कोर्स को फॉलो कर रहे हैं, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि हमारा जो ये एफर्ट है और हमारा जिस तरीके का जो प्लेटफॉर्म में ये कोर्स वगैरह चल रहा है, इसका फ़ायदा जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिल सके। ठीक है, और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है तो आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशंस वगैरह आपसे बिल्कुल मिस ना हो। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर और चलते हैं अपनी बुक की तरफ। देखिए, हमें बात करनी है Groundwater से लेकर। ठीक है, Groundwater का मतलब है, आप इस बात को समझिएगा, Groundwater जो है वो ग्राउंड में नहीं होगा। ठीक है, ये बात आपको समझनी है। ये Groundwater का मतलब कंफ्यूजन करने के लिए ये वर्ड ऐसा बना हुआ है, I don't know why, पर this groundwater is not ground. ठीक है, ये अंडरग्राउंड है, यानी कि ये जमीन के अंदर है। ठीक है, अब पहले यहाँ पर लिखा गया है कि the whole process of the circulation of water between the land, sea and atmosphere is known as hydrological cycle. ठीक है, उसको बोला जाता है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। ठीक, the movement of the water in the atmosphere and its effect on climates are dealt with in chapter number 13 and 14। ठीक है, कि किस तरीके से एटमॉस्फेयर में जो वाटर है वो मूव करता है और उसका क्लाइमेट के ऊपर क्या असर पड़ता है, ये हम लोग जो है चैप्टर 13 एंड 14, यानी कि आप कह सकते हैं कि इस बुक का जो पार्ट 2 है, ठीक है, जहां पर क्लाइमेट एंड वेजिटेशन को लेकर बात है, वहां पर समझेंगे। सीज और ओशियंस के बारे में जो बात है वो चैप्टर 12 में की गई है। बाकी the effect of water on land as an agent of weathering, erosion, transport and deposition is dealt within this and the following chapters, specially chapter 5। ठीक है, चैप्टर 5 में जो है वहां पर हम लोग स्पेसिफिकली बात करेंगे इसी सब चीजों को लेकर कि जिस तरीके से वाटर एज अ एजेंट काम करता है ऑन दी लैंड। ठीक है, agent of weathering, erosion, transport and deposition. ठीक है, ये चार फेजेस होते हैं जो हमने बात किए थे। ठीक है, चलिए इसके बाद आगे देखते हैं। बहुत आसान चीजें हैं, आपको बहुत जल्दी से चीजें सब समझ में आ जाएंगी। सबसे पहले क्या लिखा गया है, when rain falls on the earth it is distributed in various ways. ठीक है, जब धरती के ऊपर बारिश पड़ती है, ठीक है, रेन होती है, तो क्या होता है कि जो पानी आता है वो डिफरेंट वेज में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। कैसे? Some is immediately evaporated and thus returns to the atmosphere as water vapour. ठीक है, यानी कि कुछ तो क्या है कि एकदम से जैसे जमीन पर पड़ा, जमीन गर्म है, वाष्प बन के, वाष्प मतलब भाप बन के कह सकते हैं, वेपर बन के वो सीधे आसमान में उड़ जाएगा इवेपोरेशन के प्रोसेस के थ्रू। ठीक, पहली चीज तो ये हो गई।
दूसरा यह है, some is absorbed by plants and only gradually return to the atmosphere by transpiration from the leaves of the plants, ठीक है। यानी कुछ क्या होगा कि जमीन के अंदर जाएगा, ठीक है, जमीन के अंदर जा रहा है, उसमें क्या है कि नीचे प्लांट वगैरह है, तो प्लांट क्या कर रहे हैं, पानी को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, और फिर वो पानी जो है कुछ समय के बाद प्लांट्स की रूट्स में जाएगा, रूट से स्टेम में जाएगा, इस तरीके से धीरे धीरे मूवमेंट होते हुए फिर वो लीव से बाहर निकल जाएगा ट्रांसपिरेशन के फॉर्म में। तो यहाँ से भी वो एटमॉस्फेयर में ही जा रहा है, लेकिन ये थोड़ा सा ग्रेजुअल प्रोसेस है, स्लो प्रोसेस है, इवेपोरेशन जो है वो फास्ट है, ठीक। दूसरा है, much of it flows directly off slopes to join streams and rivers, eventually reaching the seas and the oceans, ठीक है, उसको बोला जाता है रन ऑफ। इसका मतलब क्या है कि कुछ पोर्शन ऐसा है पानी का जो स्लोप में सीधे बह जाता है, ठीक है, ना तो वो मिट्टी के अंदर जा रहा है, ना वो प्लांट्स में जा रहा है, और ना वो इवेपोरेट कर रहा है, वो सीधे सीधे बह जा रहा है, और वो कहां चला जा रहा है, स्ट्रीम्स और रिवर्स में जाके वो पानी मिल जा रहा है, उसको बोला जाता है रन ऑफ, या फिर इसका एक और थोड़ा सा स्पेसिफिक वर्ड है सरफेस रन ऑफ, ठीक है, कि सरफेस के ऊपर से पानी बह रहा है, सरफेस रन ऑफ, ठीक। इसके बाद एक और पोर्शन है पानी का जहां वो जाता है, a considerable proportion of the water received from the rain or snow, however, percolates down into the soil and rocks, filling up joints and pore spaces and forming what is known as groundwater. ये स्पेलिंग थोड़ा सा गलत लिखी हुई आप देख सकते हैं, इसको ग्राउंड कर लीजिएगा, ठीक है, दिस इज groundwater. समझ गए आप कि कंसिडरेबल प्रोपोर्शन यानी कि काफी मात्रा में पानी ये होता है जो रेन से या जो स्नो से पानी आ रहा है, उसका काफी मात्रा में पानी क्या करता है कि वो सॉइल के अंदर परकोलेट करता है, ठीक, सॉइल है या हमारे जो रॉक्स हैं उनके अंदर परकोलेट करता है, उनके बीच में जो जॉइंट्स होते हैं, उनके बीच में जो पोर्स होते हैं वो अंदर जाता है, और उसके बाद फिर वो वहां पर क्या होता है, पानी इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, और वो बन जाता है Groundwater. अभी कैसे इकट्ठा होता है, इम्परमिएबल रॉक permeable rock के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। आप ये चार फेज समझ गए कि पानी किस तरीके से रिडिस्ट्रीब्यूट होता है। पहला तो यह है कि जमीन में पड़ने के साथ ही वो इवेपोरेट हो जाएगा, पहला यह है। दूसरा यह है कि वो जमीन में पड़ेगा, उसको प्लांट्स एब्जॉर्ब करेंगे, फिर वो प्लांट्स में मूव करेगा और फिर प्लांट्स की लीफ से बाहर निकलेगा, ट्रांसपिरेशन। दूसरा यह है। तीसरा आप समझ गए सरफेस रन ऑफ, कि पानी जो है ना तो अंदर जा रहा है ना इवेपोरेट कर रहा है, वो सीधे स्लोप से बह जा रहा है, ठीक है, स्लोप से बह जा रहा है, सरफेस रन ऑफ बन के बह जा रहा है और स्ट्रीम्स और रिवर्स में जाके वो मिल जा रहा है, ठीक। तीसरा यह है। और चौथा यह है कि जो हमारे सॉइल है या जो रॉक्स है उनके अंदर जो जॉइंट्स है या जो पोर्स स्पेसेस है उनके थ्रू पानी जो है अंदर जा रहा है और फिर वो अंदर जाके क्या हो रहा है, एक्यूमुलेट हो जा रहा है, इकट्ठा हो जा रहा है, और उसी पानी को हम बोलेंगे Groundwater, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। Groundwater plays an important role in weathering and mass movement and is also important as a means of natural water storage, ठीक है। विदरिंग में और मास मूवमेंट में भी ये जो Groundwater है वो अपना रोल प्ले करता है और नेचुरल वाटर स्टोरेज की तरह भी ये काम करता है।
उसके बाद ये जो है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल में एंटर करता है by the way of springs. अभी Springs क्या होता है ये हम देखेंगे। Springs का मतलब यह है कि जब पानी थोड़ा सा सरफेस में आ जाता है वो Springs होता है, ठीक है। अभी हम उसको आगे पूरा डिटेल में समझेंगे। Springs का यहाँ पर अलग से पूरा जो है टॉपिक दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। The amount of water available to form groundwater depends to some extent on the climate, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, अब इसको समझेंगे कैसे। क्लाइमेट के ऊपर निर्भर करता है कि हमारा Groundwater में कितना पानी है, ठीक है, या कितना पानी उसमें जाएगा। कैसे, देखिए, अगर ड्राई क्लाइमेट होगा यानी कि सूखा मौसम है, much precipitation may be quickly evaporated into the dry atmosphere and little moisture may percolate into the ground, ठीक है। अगर सूखा मौसम है, ड्राई क्लाइमेट है, तो जितना भी प्रेसिपिटेशन आ रहा है, it can be in the form of, uh, rain, it can be in the form of snow, ठीक है, जितना भी आ रहा है प्रेसिपिटेशन वो क्लाइमेट ड्राई होने की वजह से क्या होगा, तुरंत इवेपोरेट हो जाएगा, ठीक है। तो जितना ज्यादा इवेपोरेट हो जाएगा उतना ही पानी जो है वो Groundwater में कम जा पाएगा। पहली बात आप ये समझ गए। दूसरा है कि जहां पर कंडीशन बहुत ज्यादा ह्यूमिड है, यानी कि जहां पर मॉइस्चर जो है एटमॉस्फेयर में, आप कह सकते हैं कि जो सराउंडिंग एयर है उसमें काफी ज्यादा है, ठीक है, जहां पर सरफेस भी जो है वो बहुत ज्यादा गीला है पहले से। हो सकता है कि जैसे मान लीजिए बहुत दिनों तक बारिश पड़ रही है, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताता हूं, देखने के लिए आप इसको खुद परसीव कर सकते हैं कि मान लीजिए किसी एरिया में बहुत समय तक बारिश पड़ रही है, तो शुरुआती दिनों में क्या होता है, जब पहली पहली बारिश होगी तो आप देखेंगे कि पानी जो है वो सरफेस के अंदर तुरंत चला जाएगा, ठीक। लेकिन अगर कंटिन्यूअस बारिश जो है वो एक दो दिन तक या तीन दिन तक बनी रहती है तो आप उसके बाद देखेंगे कि एरिया में वाटर लॉगिंग होनी शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि फिर मिट्टी के अंदर मॉइस्चर इतना ज्यादा है कि वो पानी को और अपने अंदर एब्जॉर्ब नहीं कर सकती। तो यही चीज यहां पर समझाई गई है कि अगर बहुत ज्यादा ह्यूमिड कंडीशन है, सरफेस ऑफ द ग्राउंड जो है वो ऑलरेडी मॉइस्ट है, तो पानी क्या है फिर वो ज्यादा पानी जो है वो सरफेस रन ऑफ की तरह मूव करेगा, ठीक है, उसमें फिर पानी की जो परकुलेशन है वो अंदर की तरफ को पानी अंदर नहीं जाएगा, ठीक। तो ये बात आप दो कंडीशन समझ गए, दो एक्सट्रीम कंडीशन है। ड्राई क्लाइमेट में ज्यादातर पानी जो है वो इवेपोरेट कर जाएगा, और ज्यादा ह्यूमिड कंडीशन है तो पानी क्या हो रहा है कि वो सरफेस रन ऑफ की तरह ज्यादा मूव करेगा अगर स्लोप वगैरह है, और अगर स्लोप नहीं है तो फिर वो वाटर लॉक्ड रहेगा, यानी कि उस पूरे के पूरे एरिया में जो है जल भराव या जल जमाव जिसको बोलते हैं वो हो जाएगा, पानी लेकिन अंदर नहीं जाएगा। क्यों नहीं जा रहा है पानी अंदर? इसलिए नहीं जा रहा है क्योंकि अंदर ऑलरेडी मॉइस्चर बहुत ज्यादा है, ठीक। अब अगर तीसरी कंडीशन है in moderately humid areas, moderately humid areas का मतलब है जहां पर run off and sinks to the ground, जहां पर दोनों चीज होंगी, मतलब थोड़ा बहुत पानी रन ऑफ भी जा रहा है, थोड़ा बहुत ग्राउंड के अंदर भी जा रहा है, दोनों चीजें हो रही है, ठीक है। The proportion of the rainfall observed as ground water may depend on the season of the year. तो वही बात है, सीजन के ऊपर निर्भर कर सकता है। अगर गर्मियों के दिनों में होगा तो आप समझ सकते हैं कि पानी ज्यादा इवेपोरेट कर जाएगा, ठीक है। अगर बरसात के सीजन में होगा जिस समय वैसे ही ऑलरेडी मॉइस्चर बहुत ज्यादा होता है, तो सीधी सी बात आप समझ सकते हैं कि ज्यादा पानी जो है वो अंदर नहीं जाएगा, वो वाटर लॉक्ड रह सकता है, या फिर अगर स्लोप के में है तो पानी जो है सरफेस रन ऑफ की तरह फ्लो कर सकता है, ठीक है। More importantly however is the nature of the Rocks and how easily they absorb and retain water, ये भी इस पे भी डिपेंड करता है, ठीक है, कि रॉक्स कैसे हैं और वो कितना ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब और रिटेन कर सकते हैं, ठीक है। Various rocks and soils differ greatly in their porosity and permeability. यहां पर दो वर्ड दिए गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है समझना आप लोगों के लिए। एक है पोरस और दूसरा है परमिएबल, यानी कि पोरोसिटी एंड परमिएबिलिटी, ठीक है। यहां पर आपको ऊपर ये चीज दिखाई भी गई है, देखिए इसको आप थोड़ा सा डायग्राम यहां पर देख सकते हैं, फिर नीचे हम लोग इसको पढ़ते हैं क्या लिखा गया है। यह है porous rock, एग्जाम्पल दिया गया है लाइमस्टोन। यह है परमिएबल और pervious rock, ठीक है, परमिएबल और pervious एक ही चीज है, इसका एग्जाम्पल दिया गया है ग्रेनाइट, ठीक है। इसको समझते हैं, देखिए क्या है, और इसको आप थोड़ा सा देख लीजिए यहाँ पर पहले कि पर porous rock जो है उसमें क्या हो रहा है कि जो रॉक्स है उसके बीच में पोर्स है, ठीक है, और उन पोर्स से पानी जो है वो बह रहा है। आप देख सकते हैं इस तरीके की पोर्स स्पेसेस वगैरह, और यहां से इस तरीके से पानी जो है वो जा रहा है, ठीक है। This is about your porous rock. और सिमिलरली आप देख सकते हैं जो हमारा permeable rock है या फिर जो pervious rock है, इसमें क्या है, जॉइंट्स एंड फॉल्ट्स, ठीक है। ये पूरा का पूरा एक ही पत्थर है, इसमें इस तरीके से जॉइंट्स है तो उसके थ्रू फिर पानी यहां से फ्लो कर रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसके बारे में क्या लिखा गया है। The amount of ground water present and the depth at which it lies is governed by these characteristics, ठीक है। इन दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स से यानी कि परमिएबिलिटी से और पोरोसिटी से यह पता लगेगा कि कितना अमाउंट ऑफ groundwater present है और कितनी डेप्थ पर यानी कि कितनी गहराई पर प्रेजेंट है, ठीक है। अब देखिए porous रॉक्स के बारे में यहां पर लिखा गया है, ये उस तरीके के रॉक्स होते हैं लाइक सैंडस्टोन, ठीक है, sandstone which have many pore spaces between the grains, ठीक है, यानी कि इसके जो ग्रेन्स है या जो आप कह सकते हैं कि रॉक्स के जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं जिससे रॉक बना हुआ है उसके बीच में काफी ज्यादा क्या है, पोर स्पेसेस है, ठीक है। तो water is easily absorbed by such rocks and may be stored in pore spaces. तो इसमें हम ऊपर देख ही रहे हैं क्या हो रहा था कि पानी जो है वो बड़ी बड़ी आसानी से क्या कर रहे हैं, पानी एब्जॉर्ब कर रहे हैं और इनके जो पोर स्पेसेस है उनमें पानी क्या हो रहा है, इकट्ठा हो रहा है, स्टोर हो जा रहा है, ठीक। इसके बाद जो दूसरे टाइप के रॉक है दैट इज योर परमिएबल या फिर pervious रॉक्स। इनमें क्या है, which allow water to pass through them easily, ठीक है। इनमें क्या हो रहा है कि पानी जो है वो स्टोर नहीं हो रहा है, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं water is stored in the pore spaces और यहां पर क्या हो रहा है कि water is pass through them easily, यानी कि इनके थ्रू जो है वो पानी बह जा रहा है, पास कर जा रहा है, ठीक है। तो आप इसको समझ सकते हैं कि इनमें क्या है, रॉक्स एंड, इन रॉक्स में क्या है, जॉइंट्स, ठीक है, जॉइंट्स एंड फॉल्ट्स है जिनके थ्रू पानी क्या कर रहा है, फ्लो कर जा रहा है। Thus most porous rocks are also permeable. ज्यादातर porous रॉक्स जो है वो परमिएबल भी होते हैं, लेकिन कुछ रॉक्स ऐसे हैं जो पोरस है बट परमिएबल नहीं है, ठीक है। अंतर आप समझ गए। पोरस का मतलब है कि जिसमें जो पार्टिकल्स हैं उसके बीच में क्या है, पोर्स हैं, यानी कि स्पेसेस है, उसके थ्रू पानी जा रहा है और वो स्टोर हो रहा है, ठीक है। और permeable रॉक्स या pervious रॉक्स का मतलब यह है कि जिसमें बीच में जॉइंट्स है या फॉल्ट्स है और उनके बीच में क्या हो रहा है, क्रैक्स है, पानी फ्लो कर रहा है और वो पानी उसके थ्रू निकल जा रहा है बाहर, ठीक है।
तो यहाँ पर बोला गया है कि ज्यादातर जो porous रॉक्स हैं वो परमिएबल भी होते हैं, लेकिन कुछ परमिएबल, कुछ porous रॉक्स ऐसे भी हैं जो इम्परमिएबल भी होते हैं, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हम बात करें clay, clale is highly porous since it is made up of innumerable very fine particles with pore spaces between them, it thus absorbs a great deal of water. However, the pore spaces are so small that the water does not move easily through the rocks, which is thus impermeable. ठीक है, अब आपने इसको एग्जांपल के तौर पे आप इसको देखिएगा, दो चीजें होती हैं, ठीक है, मतलब मैं आपको वैसे जस्ट एक एग्जांपल बता रहा हूं। आप देखिएगा सैंड और आप देखिएगा सॉइल, ठीक है, यानी कि मिट्टी और रेत। अगर आप मिट्टी में पानी डालेंगे तो आप देखेंगे कि मिट्टी जो है गीली हो जाती है, मिट्टी में से पानी ऐसा बाहर नहीं निकलता पूरा का पूरा, ठीक है। लेकिन आप अगर सॉइल जो सैंड है यानी जो रेत है उसमें अगर आप पानी डालेंगे तो पूरा का पूरा क्या हो रहा है, उसके पार निकल जाएगा। गीली जरूर हो जाएगी लेकिन सैंड एक तरीके से मिट्टी का जैसा टेक्सचर उसका नहीं होगा। मिट्टी एक तरीके से आप कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा स्टिकी सी हो जाएगी, लेकिन सॉइल इस तरीके की जो सैंड है उस तरीके की स्टिकी नहीं होती, ठीक है ना। तो इसको आप जस्ट इससे रिलेट कर सकते हैं जो मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। यानी कि पानी अंदर जा रहा है, मिट्टी में क्या हो रहा है, पानी अंदर जा रहा है और वो स्टोर हो जा रहा है, ठीक। लेकिन जो सैंड मैं आपको बता रहा हूं, सैंड में क्या हो रहा है कि पानी अंदर जा तो रहा है लेकिन उसके थ्रू पास हो जा रहा है, तो वो आपका क्या हो गया, परमिएबिलिटी, ठीक है। और मिट्टी के अंदर जो पानी जा रहा है दैट इज योर पोरोसिटी, ठीक। इसको इस तरीके से आप रिलेट कीजिएगा, बड़ी आसानी से समझ जाएंगे, ठीक है। इसी का दूसरा एग्जांपल दिया गया इन्होंने, granite. Granite is a crystalline rock and consequently non porous. ये नॉन पोरस है, is often pervious. Non porous का मतलब क्या है कि इसमें पानी जो है वो इकट्ठा नहीं होगा और ये pervious है, यानी कि पानी इसके थ्रू जो है वो पास हो जाएगा, ठीक है। Its individual crystals absorb little और no water, but the rock may have numerous joints और cracks through which the water can pass, rendering it pervious और परमिएबल। यही सही बात मैं आपको बता रहा हूं कि पानी जो है उसके थ्रू अगर निकल जा रहा है बाहर, ठीक है, उसके अंदर जॉइंट्स है, क्रैक्स है, पानी बाहर निकल जा रहा है, तो वो क्या है, परमिएबल है, ठीक है। लेकिन पोरस कब होगा, जब उसके अंदर पानी क्या हो रहा है, इकट्ठा हो रहा है, स्टोर हो रहा है। तो मैं आपको वही बता रहा हूं कि आप मिट्टी और रेत, ठीक है, सॉइल और सैंड आप कह सकते हैं, इनके एग्जांपल को समझिएगा। सैंड जो है दैट इज परमिएबल, सॉइल जो है दैट इज योर क्या है, सॉइल इज पोरस, बस, ठीक है। इसको अगर याद रखेंगे तो आपको फिर कभी भी इस कंसेप्ट में डाउट नहीं होगा और आप इसको कभी भूलेंगे नहीं, ठीक। हालांकि ये लिखा गया है कि कुछ ग्रेनाइट्स ऐसे होते हैं जो एक दूसरे से ज्यादा pervious होते हैं। Pervious मतलब वही परमिएबल है, लेकिन ग्रेनाइट के बारे में लिखा गया है कि दे आर नॉन पोरस, वो पोरस नहीं है, उनमें पानी इकट्ठा नहीं होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं Water Table को लेकर कि Water Table क्या होती है। हम Groundwater तो समझ गए कि Groundwater वो पानी है जो अंडरग्राउंड है, ठीक है। ये आपको सबसे बड़ा ध्यान रखना है कि Groundwater जो है वो सरफेस पे नहीं है, वो सरफेस वाटर नहीं है, वो Groundwater है, यानी कि वो जमीन के अंदर है, अंडरग्राउंड है, ठीक। अब उसी में एक टर्म आता है, एक कंसेप्ट आता है Water Table का कि Water Table क्या है। चलिए देखते हैं। Water which seeps through the ground moves downward under the force of gravity until it reaches an impermeable layer of rock through which it can not pass. ठीक है, देखिए अभी हम यहाँ पर दो पत्थरों के बारे में हमने सीखा, पोरस और परमिएबल। परमिएबल पत्थर क्या है? permeable rock ऐसा है जिसके थ्रू पानी नीचे को, मतलब उसके थ्रू पानी पास कर जा रहा है। ठीक, अब ग्राउंड पर मतलब सरफेस के नीचे अगर आपके permeable रॉक्स होंगे तो पानी तो नीचे को जा ही रहा है। किसकी वजह से जा रहा है पानी नीचे को? फोर्स ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण के बल की वजह से। अब पानी नीचे को जा रहा है और जब तक उसको जगह मिलती रहेगी जाने के लिए वो नीचे को जाता जाएगा। सही बात है, पानी को जब तक जगह मिलेगी, चाहे in the form of cracks मिले, चाहे कुछ भी मिले, और कितना भी छोटा क्रैक हो, पानी सबसे छोटे से छोटा क्रैक, ऐसा क्रैक जो आपको और हमें नेकेड आई से नहीं दिखाई दे, पानी उसके थ्रू भी निकल जाएगा। ठीक है, पानी को कोई बड़े क्रैक की जरूरत नहीं है। तो जब तक permeable rock होंगे, permeable rock है, permeable rock की लेयर है, पानी उसके थ्रू नीचे को जाता रहेगा। और रुकेगा वो कब, यानी कि एक तरीके से वो इकट्ठा होना कब शुरू होगा, जब उसको क्या मिलेगी, इम्परमिएबल लेयर ऑफ रॉक, तब वो पानी जो है इकट्ठा होना शुरू होगा, तब उसको वो रुक जाएगा, तब वो नीचे नहीं जाएगा। ठीक है, if there is no ready outlet for the ground water in the form of spring, the water accumulates above the impermeable layer and saturates the rock. वही बात है कि अगर उसको spring के फॉर्म में पानी अगर बाहर नहीं निकल रहा है, मान लीजिए इंपरमिएबल लेयर के ऊपर पानी आ गया, अब वो वहां पर इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, अब वो कहीं जा नहीं सकता। ठीक है, the permeable rock in which the water is stored is known as an aquifer. जो permeable rock था जिसके थ्रू पानी पास होके गया है, ठीक है, और इंपरमिएबल रॉक के ऊपर पानी इकट्ठा होना शुरू हुआ है, तो वो permeable rock जो होता है जिसके थ्रू पानी बहता है उसको बोला जाता है aquifer. ये ध्यान रखेंगे। ठीक, the surface of the saturated area is called the water table. जो पानी जहां पर इंपरमिएबल रॉक के ऊपर इकट्ठा हो रहा है उसकी जो सरफेस है उसको बोला जाता है Water Table. ठीक, the depth of the water table varies greatly according to relief and to the type of rocks. ठीक है, कि Water Table की जो डेप्थ है, जो गहराई है, वो बराबर नहीं है। ठीक है, वो रिलीफ के आधार पर और वो टाइप ऑफ द रॉक्स के आधार पर क्या करती है, चेंज करती है। ठीक है, जो Water Table है is far below the surface of the hill tops but is close to the surface in valleys and flat low lying areas where it may cause water logging and swampy conditions. ठीक, अब जैसे मान लीजिए नीचे देखिए एग्जांपल आपको यहां पर फिगर दिखाया गया है कि यहां पर groundwater जो है इसकी Water Table अगर आप देखेंगे, यहां पर अगर आप बात कर रहे हैं ये पहाड़ी है, ठीक है, ये पहाड़ी है। अब इस पहाड़ी में क्या होगा कि जो Water Table है वो थोड़ा नीचे होगी, ठीक है, क्योंकि Water Table ऐसा यहाँ पर मतलब इन्होंने काफी ऊपर बनाई हुई है हालांकि ये, लेकिन आप इसको समझ सकते हैं कि ये कुछ इस तरीके से है, मतलब इसकी अगर आप यहाँ से डेप्थ देखेंगे तो ये ज्यादा है, ठीक है, सरफेस से डेप्थ क्या है Water Table की ज्यादा है। और जैसे जैसे हम जो है फ्लैट एरिया की तरफ को अपने बढ़ते जाएंगे तो वहां पर इसकी डेप्थ आप देख रहे हैं क्या हो रही है, कम हो रही है। यही चीज यहां पर लिखी गई है। और जो लो लाइंग एरिया है वहां पर यह पानी जो है बाहर आ जाएगा। जहां पर भी हमारा जो Water Table है वो सरफेस से मिलेगा वहीं पर spring बनेगा। ये ध्यान रखना है कि spring क्या होता है। spring इस तरीके की ओपनिंग के थ्रू जो पानी बाहर आता है वो है, ठीक है। और वो बाहर कब आएगा उसके लिए कंडीशन क्या है कि Water Table का जो लेवल है, जो Water Table का जो लेवल है वो अगर सरफेस लेवल के बराबर हो जाएगा तो उस जगह से पानी बाहर आ जाएगा, ठीक, that is spring.
ठीक है ना। तो इस बात को आप समझ गए कि अगर जो पहाड़ी इलाका है, जो पहाड़ी एरिया है, जो हिली क्षेत्र है, वहाँ पर क्या होगा कि Water Table की जो डेप्थ है वो थोड़ा सा ज्यादा होगी as compare to the flat और लो लाइंग एरियाज। ठीक, the depth of the water table also greatly varies with the seasons. ये भी ऑब्वियस सी बात है कि सीजन्स के साथ भी वो उसमें फर्क पड़ेगा, उसकी जो डेप्थ है। When plenty of rain is available to augment the groundwater supplies, the water table may rise, but in dry periods no new supplies are available and the water table is lowered as groundwater is lost through seepages and springs. ठीक है, ये बात भी बिल्कुल सही है। गर्मियों के दिनों में क्या है कि पानी कम आ रहा है, तो पानी कम आ रहा है तो पानी कम इकट्ठा होगा, और पानी कम इकट्ठा होगा तो Groundwater का जो लेवल है, या आप जो कह सकते हैं कि Water Table की जो लेवल है वो नीचे हो जाएगा। और बरसात के दिनों में क्या है कि ज्यादा पानी आ रहा है तो जो Water Table का लेवल है वो ऊपर हो जाएगा। ठीक, यहाँ तक आप बात समझ गए। चलिए आगे देखते हैं Springs. अब मैं आपको समझाऊँगा Springs के बारे में क्या है। ठीक है, अभी तक हम ये Groundwater क्या है, Groundwater क्या है, ground water table क्या है, ये हम समझ गए। अब हम बात करेंगे Springs एंड Wells, क्योंकि Springs एंड Wells जो कंसेप्ट है वो Groundwater से ही संबंधित है, क्योंकि Groundwater जब सरफेस में बाहर आएगा वो दो तरीके से आ सकता है, या तो Springs के फॉर्म में और दूसरा है Wells. Wells तो आपको पता ही है, ठीक है, Wells क्या होता है, that is कुआँ। चलिए सबसे पहले Springs के बारे में पढ़ते हैं। The groundwater stored in the rock is released onto the surface at points where the water table reaches the surface. यही मैंने आपको बताया कि पानी जो है वो सरफेस से बाहर कब आएगा, जो Groundwater है वो सरफेस से बाहर अपने आप तो नहीं आएगा, वो सिर्फ तब आ सकता है जब जो Water Table का जो लेवल है, ठीक है, वो सरफेस के लेवल पर पहुँच जाएगा तब। ठीक है, क्योंकि Groundwater से पानी बाहर निकालने का एक तो ये नेचुरल तरीका है, मतलब पानी जो Groundwater है वो नेचुरल तरीके से बाहर आ जाएगा Springs के फॉर्म में। दूसरा है कि हम उसको फिर खींच सकते हैं बाहर, मतलब पानी खींचने के लिए हम कुछ कुआँ वगैरह खोद सकते हैं, ठीक है, वो अलग चीज है, वो नेचुरल नहीं है बेसिकली, उसको लिए हमें थोड़ा सा मतलब कुछ इस तरीके का एस्टेब्लिशमेंट बनाना पड़ेगा। लेकिन Springs में इस तरीके के एस्टेब्लिशमेंट बनाने की कोई जरूरत नहीं है। जहाँ पर भी Water Table जो है वो सरफेस के वाटर, मतलब वाटर के सरफेस पर अपने आप उसका लेवल आएगा तो उस जगह से पानी जो है वो बाहर आ जाएगा। ठीक है, तो spring is simply an outlet for such water. Spring जो है वो इस तरीके के आउटलेट, इस तरीके के पानी का आउटलेट है जहाँ पर Water Table जो है वो सरफेस पे आ गई है। ठीक है, the water may seep gradually out of the rock और may gush out as a fountain. ठीक है, पानी जो है वो फाउंटेन की तरह भी बाहर आ सकता है, अगर उसके अंदर प्रेशर ज्यादा है तो वो फाउंटेन की तरह भी बाहर आ सकता है, या फिर वो साइलेंटली भी जो है पानी बाहर निकल सकता है। ठीक है, फाउंटेन की तरह से किस तरीके से बाहर आता है, हमने पिछले लेक्चर में एक जो हमने वो बात की थी येलोस्टोन नेशनल पार्क में जब हम लोग हॉट spring और गीजर की बात कर रहे थे, वहाँ पर हमने देखा था, ठीक है, किस तरीके से पानी जो है वो काफी ज्यादा प्रेशर से बाहर आता है। हालाँकि वहाँ पर वो हीट वगैरह की वजह का रोल भी है, वो आप नहीं है, लेकिन मतलब आप फाउंटेन का कंसेप्ट समझा रहा हूँ मैं आपको। फाउंटेन का मतलब है कि पानी जब बहुत ज्यादा प्रेशर से बाहर आ रहा है, ठीक है, तो दो तरीके हो सकते हैं। अगर अंदर पानी का प्रेशर ज्यादा है तो वो प्रेशर से भी बाहर आ सकता है as a form of fountain. अगर प्रेशर नहीं है और Water Table अगर सरफेस पे मिल जाती है तो पानी हल्के हल्के करके भी साइलेंटली भी बाहर आ सकता है in the form of Springs. ठीक है, Springs are of several kinds due to the nature of the rocks and the position of the water table. ठीक है, नेचर ऑफ द रॉक्स और position of the water table पर निर्भर करते हुए, डिपेंड करते हुए spring जो है वो कई टाइप का हो सकता है। The main types are described below. ठीक है, यहाँ पर कुछ तीन चार पांच टाइप के आपको दिए गए हैं, इनको देख लेते हैं हम क्या है। सबसे पहला है in areas of tilted strata. देखिए स्ट्रेटा वर्ड आपको बहुत बार देखने को मिलेगा और स्ट्रेटा का मतलब होता है लेयर। ठीक है, stratum is layer and strata is the plural of that, that is layers. ठीक, टिल्टेड स्ट्रेटा मतलब लेयर जो है वो टिल्ट है, मतलब एक तो लेयर होती है इस तरीके की, ठीक है, एक होती है इस तरीके की टिल्टेड, टिल्टेड मतलब एट एन एंगल, तो ये बात की जा रही है टिल्टेड स्ट्रेटा की। ठीक, जहां पर permeable and impermeable rocks alternate, यानी एक लेयर इंपरमिएबल रॉक की है, दूसरी परमिएबल की है, फिर इंपरमिएबल की है, इस तरीके से। ठीक है, तो water emerges at the base of the permeable layer, तो पानी जो है वो परमिएबल लेयर की बेस से बाहर आ सकता है। ठीक है, देखिए पिछले पेज में ये डायग्राम आपको यहां पर दिया गया है, इसको हम देख सकते हैं। देखिए ये है, ठीक है, pervious rock है, इंपरवियस रॉक है, ये pervious rock है, ये इंपरवियस रॉक है। ठीक, अब देखिए pervious rock से क्या होगा, पानी अंदर जाएगा, वो जा सकता है, इंपरवियस रॉक में पानी नहीं बाहर जाएगा, तो वो यहां से बाहर निकल सकता है। ठीक है, वाटर में come out from air. Similarly अगर पानी यहां से जा रहा है वो pervious rock के अंदर जा सकता है, लेकिन इंपरवियस रॉक से वो पास नहीं होगा, तो वो फिर यहां से बाहर निकल जाएगा। तो this is your simple spring. ये spring आप समझ गए किस तरीके से है, ठीक है, कि अगर हमारे pervious rock और इंपरवियस रॉक की लेयर इस तरीके से ऑल्टरनेट है और टिल्टेड स्ट्रेटा है, ठीक है, टिल्टेड स्ट्रेटा है, तो इसकी जो बेस है, pervious rock का जो बेस है, वहां से पानी बाहर निकल जाएगा, क्योंकि इंपरवियस रॉक में पानी जा नहीं सकता, उसके पास मजबूरी है बाहर निकलने के अलावा वो और कहीं जा नहीं सकता। ठीक है, क्योंकि उसको नीचे को फ्लो तो करेगा ही, क्योंकि स्लोप है तो इसलिए पानी नीचे को ही फ्लो करेगा, इसके अंदर वो जा नहीं सकता, यहाँ का मूवमेंट रेस्ट्रिक्टेड है, तो पानी यहीं से बाहर निकलेगा और उसके पास कोई ऑप्शन है नहीं। ठीक है, ये आप समझ गए। चलिए इसके बाद दूसरे टाइप का देखते हैं क्या है। दूसरे टाइप का होता है in a well jointed rocks water may percolate downwards until it reaches a joint which emerges at the surface. ठीक है, the water may come to the surface through the joint. ठीक है, जहां पर देखिए जॉइंटेड है, अब देखिए यहां पर आपको दिख सकता है ये जॉइंट है, ठीक है, पानी अंदर की तरफ को आ रहा है, यहां पर रॉक्स विद जॉइंट्स और फिशर्स है, पानी अंदर की तरफ को जाता जाएगा। ठीक है, कब तक जाता रहेगा, जब तक उसको कोई इस तरीके का जॉइंट नहीं मिलेगा जहां से मतलब पानी जो है वो बाहर निकल सकता है। ठीक, अब ये Water Table इस तरीके से है और जैसे ही ये Water Table आपकी सरफेस में मिलेगी, ठीक है, ये सरफेस है, दिस इज योर सरफेस, ठीक है, ये आपका सरफेस है, और जहां पर आपकी सरफेस में Water Table आके मिलेगी वहां से पानी क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। ठीक, सही बात है। इसके बाद तीसरा देखते हैं अगला क्या है। Where a dike or sill of impermeable rock is intruded through the permeable rocks, it causes the water table to reach the surface and the water issues as a spring. ठीक है, डाइक के बारे में हम लोग ने पिछले चैप्टर में ही बात की थी जहां पर हम वॉल्केनिज्म की बात कर रहे थे। ठीक है, वो आपको पता है इस तरीके से एक स्ट्रक्चर है। अब इस पे क्या है कि ये Water Table है, ये हमारा permeable rock है। ठीक, permeable rock में हमें पता है कि पानी होगा। अब permeable rock में ये जो डाइक है दिस इज योर इंपरमिएबल। ठीक है, ये डाइक क्या लिखा गया है, दिस इज इंपरमिएबल।
क्योंकि अगर ऑब्वियस सी बात है, अगर डाइक परमिएबल होगी तो पानी इसके थ्रू चला जाएगा नीचे, फिर तो कोई मतलब है ही नहीं, ठीक है। अगर पानी इस permeable rock से, यहां से सपोज कर लीजिए पानी अंदर की तरफ को आ रहा है, रेन वाटर है, ठीक, इसको आप यहां पर लिख लीजिए, this is your rain water. Rain water अंदर की तरफ को जा रहा है, क्यों? क्योंकि ये परमिएबल है, ठीक। पानी अंदर की तरफ को जाता जाएगा और जहां पर उसको इस तरीके की इम्परमिएबल रॉक मिलेगा, जैसे ये इम्परमिएबल है, अब यहां से पानी नीचे नहीं जा सकता है, दिस मूवमेंट इज रेस्ट्रिक्टेड, ये पानी यहां नहीं जाएगा, ठीक। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि ये इम्परमिएबल है। अब जैसे यहां पर इम्परमिएबल होगा तो यहां पर क्या होगा कि Water Table का जो मतलब डेप्थ है वो बढ़नी शुरू हो जाएगी, और जहां पर ये Water Table जो है फिर से आपकी सरफेस पे मिलेगी, वहां से पानी जो है वो बाहर आ जाएगा। This is known as dyke spring, ठीक है। सिमिलरली अगर हम यहाँ की बात करें, यहाँ से जो पानी अंदर की तरफ को जाएगा उसमें भी यही होगा कि इस एरिया में नीचे इंपरमिएबल अगर स्ट्रेटा है, इंपरमिएबल लेयर है, तो यहाँ से इसका Water Table की जो डेप्थ है वो बढ़ेगी, और जहां पर Water Table जो है फिर से हमारा सरफेस पे मिलेगा वहां से इस तरीके से पानी बाहर निकल जाएगा। But this is not a dyke spring. क्यों? क्योंकि डाइक सिर्फ यहां पर है, this is simply a spring, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला देखते हैं क्या है। इन लाइमस्टोन और चॉक एस्कार्पमेंट्स, एस्कार्पमेंट्स का मतलब होता है एक तरीके की चट्टान सी बनी होती है जहां पर where the permeable rock lies between impermeable strata, ठीक है। Permeable rock, अब देखिए यहां पर क्या है कि permeable rock जो है वो इंपरमिएबल स्ट्रेटा के बीच में है, ठीक है। Water issues at the foot of the scarp as a scarp foot spring और near the foot of the dip slope as the dip slope spring, ठीक है। देखिए बहुत आसान है, ये आपका इंपरमिएबल रॉक है और यहां पर भी आपका इंपरमिएबल ही रॉक होगा, ठीक है। इसके बीच में क्या है, limestone escarpment which is a permeable one, ठीक है, ये परमिएबल है। तो यहां पर क्या होगा कि पानी जब आएगा तो इसमें आपको दो तरीके की चीज समझनी है, जिस जो इसका डायरेक्शन है ये, ठीक है, इसी डायरेक्शन के अकॉर्डिंग जो आपका स्लोप बन रहा है this is your dip slope, ठीक। और इसके जो अपोजिट स्लोप होगा, क्योंकि अगर इस तरीके की आपकी मान लीजिए लेयर है तो इसका एक स्लोप इस तरफ को भी होगा which will be more slant, या आप कह सकते हैं कि इसके स्टीप होगा, that is known as scarp slope, ठीक। तो इस तरफ से पानी बाहर निकलेगा तो this is known as scarp slope या scarp foot spring, और इस तरफ से पानी बाहर निकलेगा तो that is your dip slope spring, ठीक। और ध्यान आपको ये रखना है कि इसमें लाइमस्टोन एस्कार्पमेंट जो है that is your permeable, limestone escarpment आपका परमिएबल होगा और परमिएबल के बीच में आपका इंपरमिएबल है, ठीक है। अब आप समझ सकते हैं कि अगर ये परमिएबल है, इसमें पानी अंदर की तरफ को जा सकता है, लेकिन पानी ना तो इधर की तरफ को निकल सकता है ना इधर की तरफ को निकल सकता है, क्योंकि दोनों तरफ ही इंपरमिएबल रॉक्स हैं। तो क्या है पानी के पास ऑप्शन, वो फिर यहीं से बाहर निकल सकता है, और कोई ऑप्शन उसके पास है भी तो नहीं। आप इसको समझिए ना, पानी अंदर जाएगा, Water Table यहां पर बढ़ रहा है, पानी बाहर निकलेगा कैसे? क्योंकि इधर और इधर को तो पानी जाएगा नहीं, क्योंकि यहां पर तो इंपरमिएबल रॉक्स है दोनों तरफ। तो पानी सिर्फ और सिर्फ इसी जगह से बाहर निकल सकता है जहां पर उसको जगह मिलेगी और जहां पर उसको ये परमिएबल और इंपरमिएबल के बीच में इंटरफेरेंस मिलेगा, ठीक। तो आप उसको समझ जाइए कि अगर इस तरीके का स्लोप है, मैं फिर से यहां पर बना देता हूं, अगर ये कोई स्लोप है, जो स्लोप के साइड का जो एरिया है, मतलब आप कह सकते हैं कि जिस डायरेक्शन में है उसके जो डायरेक्शन का ही जो स्लोप है that is your dip slope, ठीक। और इसका जो अपोजिट साइड का स्लोप है इस तरीके का जो होगा that will be your known as scarp foot, ठीक है, that is known as scarp foot, ठीक है। तो जो इस तरफ से निकलेगा spring that will be scarp foot spring, और जो आपका इस तरफ से spring निकलेगा that will be your dip slope spring, ठीक है। बहुत सिंपल है, समझ के चलिएगा, बिल्कुल आराम से हम लोग बढ़ रहे हैं आगे की तरफ। आप बिल्कुल ध्यान से समझ के चलिएगा कि परमिएबल में पानी अंदर जा सकता है, इंपरमिएबल में पानी बाहर अंदर नहीं जा सकता है, ठीक है। तो जैसे ही परमिएबल लेयर इंपरमिएबल से मिलेगी, पानी जो है बाहर निकल जाएगा, ठीक। ये आपको समझना है in the form of spring, ठीक है। चलिए एक लास्ट टाइप का यहां पर और दिया गया है, लास्ट दिया गया है, उसको समझ लेते हैं क्या है। कार्स्ट रीजन्स, फिर से वही बात की जा रही है, कार्स्ट रीजन। कार्स्ट रीजन आपको पता है कैसे होते हैं, जहां पर लाइमस्टोन टोपोग्राफी होती है जनरली, ठीक है। वही बात है जो ऊपर दिया गया है, वहां पर जो लाइमस्टोन एस्कार्पमेंट्स है वहां पर भी ऐसा ही हो रहा है, और यहां पर जो लाइमस्टोन है यानी कि जहां पर कार्स्ट रीजन है वहां पर भी यही है। इसमें क्या है देखिए कि रिवर्स ऑफन डिसअपियर अंडरग्राउंड। इसमें आपने देखा होगा, हम लोगों ने पहले भी बात की है हालांकि, कि लाइमस्टोन रीजन जो है या जो हमारे कार्स्ट रीजन है, कार्स्ट टोपोग्राफी है, वहां पर इस तरीके का होता है कि जो रिवर्स है वो एकदम से अंडरग्राउंड हो जाती है, मतलब गायब हो जाती है, ठीक है। उसके बाद वो क्या है कि वो they flow through the passages worn in the rocks by solution and may re-emerge when limestone gives place to some impermeable rocks, ठीक है। कि यानी कि वो जो सॉल्यूशन वगैरह, क्योंकि हमने पिछले पार्ट में भी बात की थी कि जहां पर लाइमस्टोन होता है वहां पर सॉल्यूशन ज्यादा होता है, ठीक है। सॉल्यूशन जो है वो लाइमस्टोन के रीजन में ज्यादा होता है, क्योंकि लाइमस्टोन मतलब एक तरीके से आप सिंपल समझ के चलिए दैट इज चूना, ठीक है। चूना पत्थर जो होता है उसमें पानी जो है वो पानी में एकदम से घुल जाता है, सॉल्यूशन उसका बड़ी आसानी से बन जाता है, ठीक है। तो उस रीजन में क्या है कि जो कार्स्ट रीजन है, जो लाइमस्टोन का रीजन है, यानी कि जो चूने पत्थर का रीजन है, वहां पर पानी बड़ी आसानी से अंदर चला जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर वो वापस से कहां पर बाहर आएगा, जहां पर उसको फिर से इंपरमिएबल रॉक मिलेगा, ठीक है। और इस तरीके के spring को बोला जाता है vauclusian spring, ठीक है, या फिर उसको रिसर्जेंस भी बोला जाता है। इसके बारे में हालांकि हम लोग जहां पर लाइमस्टोन के बारे में लैंडफॉर्म्स बात करेंगे चैप्टर 8 में, वहां पर थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहां पर आप इसको देख सकते हैं क्या है ये impervious rock सरफेस स्ट्रीम। देखिए ये सरफेस स्ट्रीम है, ठीक। इसके बाद इसको जैसे ही अंदर की तरफ को जगह मिली जहां से इसको कार्स्ट रीजन मिला, यहां पर इंपरमिएबल रॉक है तो ये इसके अंदर नहीं जा सकता, ठीक। जैसे ही इसको यहां से जगह मिली यहां से अंदर चला गया। ये पूरा का पूरा कार्स्ट रीजन है, यानी कि पूरा का पूरा यहां पर क्या है, लाइमस्टोन है, ठीक। ये नीचे गया, इसको नीचे जाके मिल गया इंपरमिएबल स्ट्रेटा, ये नीचे को जाता जाएगा जब तक इसको लाइमस्टोन मिलते जाएगा, ठीक है। अब जहां पर इसको लाइमस्टोन खत्म हो गया, यानी कि जहां पर ये इंपरमिएबल स्ट्रेटा या इंपरमिएबल लेयर आ गई, उसके बाद ये क्या करेगा, ये इसके अलोंग फ्लो करना शुरू कर देगा, ठीक। और उसके बाद जैसे ही ये यहां पर पहुंचेगा तो यहां से ये बाहर निकल जाएगा, जैसे ही इसको जगह मिलेगी बाहर निकलने की, ये बाहर निकल जाएगा, and that is known as vauclusian spring, ठीक है। इसको बोला जाता है vauclusian spring या फिर रिसर्जेंस, ठीक है। तो आप एक तरीके से कह सकते हैं कि नदी जो थी यहां पर अंडरग्राउंड हो गई, यानी कि इस रीजन में आपको कोई नदी दिखाई नहीं देगी, और उसके बाद फिर एकदम से इस, इस रीजन में क्या है कि पानी फिर से बाहर आ जाएगा, ठीक है, in the form of spring, ठीक।
बहुत सिंपल है समझने के लिए, ये पांच के पांच आप समझ सकते हैं कि टिल्टेड स्ट्रेटा में क्या हो रहा है, जहां पर रॉक्स में जॉइंट्स है वहां पर क्या हो रहा है, जहां पर हमारा डाइक है वहां पर किस तरीके से है, जहां पर scarp foot है या फिर जहां पर हमारा लाइमस्टोन एस्कार्पमेंट है वहां पर क्या हो रहा है, और जहां पर हमारा कास्ट रीजन है वहां पर किस तरीके से vauclusian springs बन रहा है। ठीक है, इसके बाद अदर टाइप्स के Springs के बारे में बताया गया है कि हॉट Springs है या जो मिनरल Springs है, गीजर्स है, उनके बारे में हम चैप्टर थ्री में बात कर चुके हैं। ठीक है, येलो स्टोन नेशनल पार्क में मैंने आपको ओल्ड फाउंटेन दिखाया था, है ना। ठीक है, चलिए इसके बाद हम लास्ट देख लेते हैं। इसके बारे में एक लास्ट टॉपिक है, that is about the wells. Wells का मतलब मैंने आपको पहले ही बता दिया, that is जो कुआं होता है वो होता है wells. ठीक है, चलो, Springs are the natural emergence point of groundwater, but man can make use of stored water below by sinking wells. मैंने आपको पहले ही बताया कि Springs क्या है, नेचुरल इमरजेंस है कि जहां पर भी Water Table जो है वो सरफेस के साथ मिलेगा तो spring बाहर आ जाएगा। ठीक है, लेकिन जो आदमी है, मतलब औरत भी हो सकती है, ऑब्वियस सी बात है, मैन मतलब ह्यूमन, ठीक है, तो मैन मतलब ह्यूमन, वो इस Water Table का जो पानी है अंदर उसका यूज खुद भी कर सकता है। कैसे कर सकता है? Wells खोद के, कुएं खोद के। ठीक है, कुएं खोद के पानी जो है वो बाहर निकाला जा सकता है। A hole is bored through the earth until the water table is reached. ठीक है, एक बोर किया जाता है, मतलब एक छेद किया जाता है, ठीक है, और तब तक किया जाता है जब तक Water Table नहीं मिल जाता। ठीक है, और Water Table मिलने के बाद फिर क्या है कि वहां से पानी बाहर आ जाता है। A well must be sunk to the depth of the permanent water table if a constant supply of water is to be obtained. ठीक है, क्योंकि देखिए हमने बात करी है कि Water Table की जो डेप्थ है वो कांस्टेंट नहीं है। बरसात के दिनों में वो हो सकता है कि थोड़ा सा पानी ऊपर तक आ जाए और गर्मियों के सीजन में क्या है कि पानी थोड़ा सा नीचे चले जाए। तो परमानेंट Water Table आप एक तरीके से कह सकते हैं कि वो लेवल है जहां पर आपको गारंटी है कि पानी थ्रू आउट द ईयर आपको मिलेगा, यानी कि एक लेवल है उससे नीचे अगर आप वहां तक पहुंच चुके हैं तो वहां पर आपको पानी फिर हमेशा मिलेगा, यानी कि उससे नीचे पानी का लेवल कभी भी नहीं जाएगा। अगर आपने सिर्फ ऊपर ही ऊपर, मान लीजिए आप बरसात के दिनों में आपने कुआं खोदने की कोशिश करी, ठीक है, तो आपको क्या होगा कि पानी ऊपर के लेवल पे ही मिल जाएगा, तो आप वहीं पर उसको रोक देंगे, उस जो आपने होल किया है, बोर किया है, वहीं पर रोक देंगे। तो बरसात के दिनों में तो ठीक है, आपको वहां पर पानी मिल गया। अब गर्मियों के सीजन में क्या होगा कि जो Water Table का लेवल है वो नीचे हो जाएगा, तो फिर उस कुएं में पानी खत्म हो जाएगा। ठीक है, इसलिए हमें क्या करना है कि अगर कभी हमें पेरिनियल वेल चाहिए, पेरिनियल मतलब जिसमें हमें साल भर पानी मिल सके, तो उसके लिए हम थोड़ा सा पानी को या कुएं की जो हाइट है उसको नीचे तक खोदेंगे, डेप्थ को नीचे तक खोदेंगे, जहां तक परमानेंट Water Table होगा, यानी कि जहां पर हम ये इंश्योर कर पाएंगे कि पानी हमें साल भर मिलेगा। यही चीज यहां पर समझाई भी गई है कि if a well is only sunk to the wet season depth of the water table, water will be unobtainable when the level drops in the dry season. वही बात है कि अगर आप बरसात के दिनों में खोदेंगे तो आपको पानी मिल जाएगा, लेकिन फिर गर्मियों के दिनों में आपको पानी वहां पर नहीं मिलेगा। तो when a well is bored, the water usually has to be raised by hand और बाय मैकेनिकल पंपिंग। ये तो सही बात है कि कुएं में आप लोगों ने देखा भी होगा, I don't know कि आप लोगों ने खुद कितना एक्सपीरियंस किया है, अगर किसी ने किया है तो थोड़ा सा मुझे बताइएगा, ठीक है, कि किसी ने कुआं देखा है और कुएं से पानी वगैरह को इस तरह से निकाला है, यूज किया है, तो मुझे बताइएगा, ठीक।
मैंने नहीं किया है, that is very much true. अगर आप में से किसी ने किया है तो आप मुझे जरूर बताइएगा, ठीक है। उसमें सीधे सीधे बात है कि पानी आपको या तो हाथ से बाल्टी वगैरह डाल के निकाला जाता है या फिर कुछ मैकेनिकल पंप वगैरह लगाया जाएगा, ठीक है। Wells are particularly important in arid areas where there is little surface water but where the underlying rocks contain groundwater, ठीक है। तो इस तरीके के जो सूखे क्षेत्र हैं, जो एरिड एरियाज हैं, वहां पर wells काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहां पर क्या है कि सरफेस वाटर काफी कम होगा लेकिन अंडरग्राउंड जो रॉक्स है उनमें पानी होगा, ठीक है। तो इसलिए वहां पर रॉक्स जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंट टाइप के जो वेल है जिनको artesian well बोला जाता है, ठीक है। हालांकि आप ये वाला जो मैं बता रहा था वो यहां पर देख सकते हैं। अगर Water Table ये है, ठीक, ठीक है ना, Water Table ये है जिसको हम कह सकते हैं कि ये वेट सीजन की Water Table है, ठीक है, वेट सीजन की, यानी थोड़ा सा ऊपर आ गई है। तो अगर आप इतने में होल कर रहे हैं तो यहां पर आपको देखिए पानी मिलेगा नहीं, इस सरफेस पे आपको पानी नहीं मिलेगा, ठीक। अगर आप इतना होल करते हैं तो आपको ठीक है, आपको वेट सीजन का जो टाइम है वहां पर पानी मिल जाएगा, यही लिखा गया है, during the wet season water table आपको यहां पर पानी मिल जाएगा। लेकिन अगर आप इस डेप्थ तक जाते हैं, ठीक है, तो आपको फिर हमेशा पानी मिलेगा, क्योंकि आपकी जो परमानेंट Water Table है वो ये है। परमानेंट Water Table का मतलब है कि गर्मियों में भी जो पानी का लेवल है वो इस लेवल से नीचे नहीं जाएगा, ठीक है। यही चीज यहां पर समझाई गई है। अगर आप सिर्फ इतने तक खोद देते हैं तो ठीक है, आपको बरसात में पानी मिल जाएगा, लेकिन गर्मियों के दिनों में जिस समय आपका जो Water Table है वो नीचे जाएगा, परमानेंट Water Table के लेवल तक आएगा, तब आपको पानी नहीं मिलेगा, ठीक है। इसीलिए आपको यहां तक कुआं खोदना है ताकि आपको हमेशा पानी जो है वो मिल जाए, ठीक। इसीलिए आप समझ सकते हैं कि अगर आप इस पहाड़ी पे कुआं खोदेंगे ऊपर तो आपको कितना गहरा कुआं खोदना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके आपको पानी मिल सकता है यहां तक, इतने हाइट का, ठीक है ना। ये देखिए इसी कलर में कर देते हैं इसको ताकि ये एक जैसा लगे, ठीक है। ये देखिए ऐसे, तब आपको इतना कुआं खोदना पड़ेगा तब जाके आपको पानी यहाँ पर मिल पाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, artesian wells का एक कंसेप्ट दिया गया है, वो क्या है। देखिए artesian well क्या होता है, which owing to the nature of its formation is quite distinctive, थोड़ा सा अलग होता है ये, where rock layers have been downfolded into a basin shape. Basin shape मतलब नीचे से इस तरीके की, देखिए ये सर्कुलर आपको शेप दिख रहा है, सेमी सर्कुलर टाइप आप कह सकते हैं बेसिन, तो वो यहां पर बना हुआ है। इसमें क्या होगा, permeable strata such as chalk और limestone may be sandwiched between impermeable layers such as the clay. इसमें दो लेयर जो है that is impermeable, ये आप कह सकते हैं कि impervious rocks, ठीक है। ये वाली जो है, ये जो आपको दिखाई गई है इस तरीके की coloured, this is your impervious, ठीक है। और ये वाली जो लेयर दिखाई गई है this is also impervious, ठीक है। और इसके बीच में क्या है कि pervious rock है, ये वाली पूरी की पूरी जो है this is your pervious rock. मैं इसको कलर कर देता हूं इस तरीके से, ठीक है, सो that आपको अलग से पहचान हो जाए। This is your pervious, ये जो मैंने ब्लू कलर किया हुआ है this is pervious, ठीक है। और इसी को लिखा गया है pervious rock को ही हमने बात की थी, that is known as your aquifer, ठीक है। और परवियस जो वर्ड है इसको आप कंफ्यूज नहीं करेंगे, दिस इज परमिएबल ऑल्सो, ठीक है। परमिएबल या परवियस एक ही चीज है, ठीक। Impervious rock is also known as impermeable rock, ठीक है।
ये थोड़ा सा आप लोगों की वोकेबलरी बढ़ाने के लिए किया गया है कि दो वर्ड अलग अलग यूज किए गए, अदरवाइज एक ही वर्ड भी अगर यूज किया जाता तो भी समझ में आ सकता था। ठीक है, आप फिलहाल कंसेप्ट समझ गए कि क्या हो रहा है। बेसिन बना है और बेसिन में जो बीच का रीजन है वहां पर परमिएबल या pervious रॉक्स हैं जो कि aquifer है, ठीक है, जो मैंने आपको ब्लू कलर में दिखाया है, और बाकी जो ये ऊपर नीचे के दो है जो आपको कलर्ड में दिख रहे हैं ये इंपरवियस रॉक है। ठीक है, अब इंपरवियस रॉक का आपको कंसेप्ट ध्यान रखना है कि उसमें पानी अंदर नहीं जाएगा। ठीक, तो देखिए क्या होगा, the permeable rock may only come to the surface at the edges of the basin, but water flowing on them will gradually seep downwards by the force of gravity until it reaches the lowest part of the basin. ठीक है, यहां से देखिए अब इसके ऊपर भी यहां पर पूरा का पूरा रॉक है, ठीक है, इसके थ्रू भी पानी अंदर नहीं जा रहा है। ठीक है, यहां से पानी जो है, जो रेनफॉल का पानी है वो यहां से अंदर जाएगा, सिमिलरली यहां से अंदर जाएगा जहां पर भी इस तरीके का खुला हुआ रीजन है। ठीक है, क्योंकि यहां पर तो इम्परमेबल रॉक है, यहां से पानी जाएगा नहीं। ठीक, पानी अंदर जाएगा, पानी यहां पर इकट्ठा होता जाएगा। ठीक, क्यों होता जाएगा? जब तक पानी यहाँ लोअर लेवल पर पहुंचेगा तो पानी इकट्ठा हो जाएगा। ठीक है, एक लेवल तक तो ठीक है, उसके बाद आप समझ सकते हैं कि इसमें ऊपर और नीचे यानी कि दोनों तरफ बीच में क्या है, पानी है, और ऊपर नीचे दोनों तरफ से रॉक्स है, और वो भी इंपरवियस रॉक्स है, यानी कि वो पानी कहीं जाने किसी को दे नहीं रहे। The impermeable layer below prevents the water from passing downward, while the impermeable layer on top prevents any possibility of the water escaping upwards. The aquifer is thus saturated to the brim of the basin. ठीक, बिल्कुल बात समझ गए आप। पानी नीचे को भी नहीं जा सकता है क्योंकि इंपरमिएबल रॉक है, पानी ऊपर को भी नहीं जा सकता है क्योंकि वहां पर भी इंपरमिएबल रॉक है। तो पानी क्या होगा, इस aquifer में बीच में पानी जो है वो इकट्ठा हो जाएगा। ठीक है, तो water is thus trapped in the aquifer under great pressure. अब पानी अगर कम है तब तो ठीक है, तब तो प्रेशर नहीं होगा। अगर मान लीजिए पानी ज्यादा है, ठीक है, पानी ज्यादा है, पानी आते जा रहा है, ना वो ऊपर की तरफ को जा सकता है ना वो नीचे की तरफ को जा सकता है, तो पानी में क्या हो जाएगा, बहुत ज्यादा प्रेशर जनरेट हो जाएगा। ठीक है, और अगर ऐसी जगह पर हम रॉक जो वेल है वहां पर अगर हम कुआं खोदते हैं तो वहां पर क्या होगा, the pressure of the water downwards from all around the basin is sufficient to force the water up the borehole so that it gushes onto the surface like a fountain. ठीक है, तो यहां पर क्या होगा कि अगर हम यहां पर इस तरह से कुआं खोदेंगे तो पानी जो है वो फाउंटेन की तरह से बाहर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका प्रेशर जो है वो बहुत ज्यादा है। After a time the pressure decreases and it is necessary to pump up the water. थोड़े समय के बाद वही है कि पानी कम हो जाएगा तो प्रेशर भी कम हो जाएगा, और प्रेशर कम हो जाएगा तो उसको फिर पानी को फिर से वापस पंप करके हमें बाहर निकालना पड़ेगा। ठीक है, और इस तरीके के जो वेल होते हैं उन्हीं को बोला जाता है आर्टिजन वेल। ठीक, the depth of the artesian well varies from place to place, from a few feet to thousand of feets. The water may be used to supply the needs of an entire village as in Great Plains of USA और for sheep farming as in Queensland and other parts of Australia. ठीक है, ये फिगर में आपको यहाँ पर थोड़ा सा मैप में दिखाया गया है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का यहाँ पर दिखाया गया है कि ग्रेट आर्टिजन बेसिन यहाँ पर आपको इस तरीके का जो पूरा का पूरा कलर्ड में दिख रहा है, यहाँ पर आपके आर्टिजन बेसिन वगैरह है। ठीक है, मतलब इतना ज़्यादा हमारे लिए ऐसा चाहिए मैप वगैरह ज़रूरी नहीं है, क्योंकि मैंने फिर से आपको बताया था कि बुक फॉरेन ऑथर की है तो वहाँ पर एग्जाम्पल्स वगैरह जनरली वहीं के देखने को मिलते हैं, ठीक है। शोज द डिस्ट्रीब्यूशन, ये जो फिगर मैंने आपको दिखाया है उसमें क्या दिखाया गया है कि आर्टिजन Wells का डिस्ट्रीब्यूशन ऑस्ट्रेलिया में, but the water is sometimes unsuitable for agriculture और irrigation purposes as it may be hot और contain an excessive amount of mineral salts, ठीक है। कभी-कभी ये पानी जो है इरिगेशन के लिए और एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज नहीं किया जा सकता, अनसूटेबल होता है। क्यों? क्योंकि इसमें हो सकता है कि ये काफ़ी ज़्यादा गर्म हो, क्योंकि प्रेशर, काफ़ी ज़्यादा प्रेशर के साथ ये पानी अंदर था तो गर्म भी हो सकता है, और इसमें मिनरल सॉल्ट्स भी हो सकते हैं, और सॉल्टी वाटर जो होगा उससे ना तो एग्रीकल्चर किया जा सकता है और ना ही वो इरिगेशन के लिए यूज हो सकता है। Artesian wells are most valuable to man when they can be used in desert areas, जैसे कि parts of Sahara and in Australia. The aquifers receive water in areas of higher rainfall, but the water accumulates in bases underlying arid regions. ठीक है। All wells bored by men tend to deplete groundwater resources because the water is extracted faster than under natural condition and also much faster than it can be replenished by rainfall. तो जो भी कुएं वगैरह खोदे जाएंगे उससे groundwater तो डिप्लीट होगा, ऑब्वियसली बात है, डाउन groundwater से अगर हम पानी बाहर निकाल रहे हैं तो वो ऑब्वियसली कम होगा ही होगा, ठीक है। In many areas the groundwater supplies have been greatly reduced और even exhausted by man as a result of carelessness and over exploitation, यानी कि लापरवाही की वजह से और आप कह सकते हैं ओवर एक्सप्लॉइटेशन, यानी कि ज्यादा उपयोग करने की वजह से जो है इस तरीके का जो groundwater की सप्लाई है वो काफी जगहों में क्या हो गई है, कम हो गई है या फिर खत्म भी हो गई है। तो यही पूरा का पूरा जो groundwater और Springs Wells को लेकर कंसेप्ट था। I hope कि आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। मैं खुद की बात करूं तो मुझे पढ़ाने में बहुत मजा आया। I hope कि आप लोगों को भी इक्वली मजा आया होगा या इससे भी ज्यादा मजा आया होगा समझते हुए चीजों को, ठीक है। तो देखते देखते ही हम लोग इस बुक के जो है चार चैप्टर अपने कवर कर चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग जो पांचवा चैप्टर है उसको कल के लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। और जैसे ही आप लोगों को पता है कि ये बुक अब रेगुलर हो चुकी है, मतलब हफ्ते में छः दिन आपको मिल रही है, तो काफ़ी जल्दी इसके जो लेक्चर्स हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। आपको किस तरीके से लेक्चर्स लग रहे हैं, क्योंकि चार पार्ट हो गए हैं, बारह चैप्टर की ये बुक है, मतलब जो Part 1 है इसका वो बारह चैप्टर का है, जिसमें से चार हम कर चुके हैं, मतलब थर्टी थ्री परसेंट हमारा हो चुका है, वन थर्ड हो चुका है। तो आप लोग थोड़ा सा एक पार्ट मुझे बताइएगा कि आप लोगों को किस तरीके का लग रहा है, ठीक है। क्योंकि आप लोगों की डिमांड पर ही और आप लोगों ने जिस तरीके से मेरे से पहले जो Geography पढ़ी थी, यानी कि जो physical geography पढ़ी है, जितनी भी हमारी एनसीईआरटी थी वो आपने पढ़ी है, और उसके, उसको देखते ही, उसको देखते हुए ही और उसको समझते हुए ही आप लोगों ने डिमांड की थी कि इस तरीके की जो बुक है gc leong की, इसको स्टार्ट किया जाए, ठीक है। तो मैं वही कहूँगा कि देखते देखते चार चैप्टर इसके हो गए हैं, वन थर्ड हो गया है। तो आप लोग थोड़ा सा मुझे बताएं कि आपको ये कोर्स किस तरीके का लग रहा है, ठीक है। आपको मज़ा आ रहा है या आप चाहते हैं कि कुछ और इसमें इंप्रूवमेंट किया जाए, क्योंकि ये बुक अगर आप अपने आप उठा के पढ़ने बैठेंगे तो काफ़ी ज़्यादा बोरिंग है, ठीक है। क्योंकि एक तो इसकी जो प्रिंट है वो काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को अच्छा प्रिंट नहीं दिखेगा, जैसे एनसीईआरटी वगैरह का प्रिंट काफ़ी अच्छा है, कलरफुल प्रिंट है। इसमें तो इस तरीके के डायग्राम्स है कि आपको इमेज भी समझ में ऐसा नहीं आएंगी बहुत ज़्यादा, ठीक है। काफ़ी ब्लर्ड सी है, लिखावट भी काफ़ी ज़्यादा ब्लर्ड है, ठीक है।
तो I hope कि मैं आप लोगों के साथ जो है वो जो आपकी उम्मीदें थी उन पर मैं खरा उतर पा रहा हूँ। थोड़ा सा मुझे बताइएगा, ठीक है। ज़रूर इसको लेकर आप लोग अपनी जो राय है, जो अपने सजेशंस वगैरह है, जो अपना फीडबैक है, वो आप यहाँ पर ज़रूर शेयर कर सकते हैं। थोड़ा सा अपने एक मैं कहूँगा कि सब चीज़ों को एक वर्ड में अगर मैं समाहित करूँ तो आप मुझे स्टार रेटिंग दे सकते हैं, ठीक है। पाँच स्टार रेटिंग की हम बात करते हैं, उन पाँच में से आप मुझे अभी तक के इस कोर्स पे जो चार चैप्टर हो गए हैं उसमें आप कितनी रेटिंग दे रहे हैं, ठीक है। और जितनी भी रेटिंग आप देते हैं I am I will very well accept it. और मुझे आप ज़रूर बताइएगा कि वो रेटिंग देने के पीछे आपका मकसद क्या है, ठीक है। अगर आप कम रेटिंग देते हैं तो I will accept that as well, लेकिन मुझे बताइएगा कि वो कम आप क्यों दे रहे हैं, सो that कि मैं उसको अगले ही लेक्चर से जो है वो इंप्रूव कर सकूं, ठीक है। तो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। बाकी ये चैप्टर जो है कंप्लीट हो गया है, अगले लेक्चर से हम लोग नेक्स्ट चैप्टर चैप्टर फाइव जो है वो स्टार्ट करेंगे। तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is ookul GS UPSC discussion forum, उसको ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पर आप अपनी कोई भी कंटेंट रिलेटेड क्वेरी जो है वो पूछ सकते हैं। इसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। अदरवाइज आप इसको टेलीग्राम में ookul जीएस डिस्कशन फोरम के नाम से सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो भी हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस के साथ साथ नोट्स और क्विजेस भी जो है वो बहुत जल्द प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। जो वीडियो से आप लोग जो है कंसेप्ट सीख सकते हैं, नोट्स से आप लोग जो है रिवाइज कर सकते हैं और क्विजेस के जरिए आप लोग अपनी प्रिपरेशन को असेस कर सकते हैं। कोर्स परचेस करते समय अगर आप कोई भी टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं तो उसके लिए आप लोग इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के through, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहें तो वो आप हमारी ईमेल आईडी के थ्रू भी हमसे कर सकते हैं, that is support at the rate ookul dot C O. बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा फेसबुक पेज, हमारा इंस्टाग्राम प्रोफाइल, लिंक्डइन प्रोफाइल और ट्विटर प्रोफाइल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।